जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो हमारा वो रहने वाला है NCB पर। आप सभी को पता है पिछली बार यानी लास्ट जो वैकेंसी थी 2023 वाली, उसमें NCB के लिए कुछ वैकेंसी जोड़ी गई थी। वैसे आपने NCB के बारे में बहुत कुछ सुना होगा और अभी कुछ दिन पहले जो समीर वानखेड़े इनके बारे में भी काफी चर्चा रही, जब शाहरुख खान का बच्चा इस एक केस में फंसा था। आप सभी को पता है बाप जुबां केसरी बोल रहा था और बेटा कुछ और ही बोल रहा था, ठीक है। और उसका पूरा का पूरा मैटर किसके पास था? NCB के पास। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, NCB की फुल फॉर्म। NCB की नौकरी सबसे शानदार नौकरी है। जितनी भी ssc gd के दौरान आप भर्तियां देखते हैं उनमें से देखिए कौन कौन सी देखते हैं, पहले तो आपके लिए ये जानना जरूरी है। सबसे ऊपर इस, इससे पहले रखते थे हम एसएसएफ को। एसएसएफ को इसलिए सिक्रेटेड सिक्योरिटी फोर्स, यानी ये सिर्फ सचिवालयों की सुरक्षा करती है। कहां पर रहती है? दिल्ली में। इसी वजह से इसको सबसे ऊपर रखा जाता था कि ज्यादातर सचिवालय कहाँ है? दिल्ली में है, और दिल्ली में नौकरी करने का मजा ही मजा है, ठीक है। दूसरी इसके बाद में रखते थे एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ठीक है। एनआईए की आपने देखा होगा बहुत सारे केस में, जैसे कि सुशांत सिंह राजपूत केस में भी आपने एनआईए को देखा होगा। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए और जैसे सीबीआई आप सुनते हैं या सीआईडी आपने सुना होगा, इनमें क्या फर्क है? जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है ना, ये केवल राष्ट्रीय मुद्दे देखती है, ये कोई मर्डर वर्डर के ऐसे मुद्दे नहीं देखती, जबकि ये दोनों मर्डर फर्डर सब देख लेती है। चोरी हो जाती है तो भी इनको दे देते हैं, छोटा मोटा राजनीतिक केस हो जाता है तो भी इनको दे देते हैं। एनआईए में वो केस नहीं आते। एनआईए वहीं एनरोलमेंट करती है जहां पर किसी दूसरे देश की एनरोलमेंट नजर आती हो कि हाँ दूसरे देश से कोई मादक पदार्थ इधर आ रहा है या कुछ हो रहा है, ठीक है। सेम यही काम करती है NCB, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, यानी जो भी मादक पदार्थ से संबंधित चीजें होती है कि किसी नशीले पदार्थ ये कहाँ बनते हैं, इसका किस प्रकार से देश में फैलाया जा रहा है। जैसे बहुत सारी ऐसे मादक पदार्थ होते हैं शराब के अलावा, जैसे शराब तो क्या है, लीगल है, लेकिन आपने देखा होगा गांजा, अफीम, चरस और भी कई ऐसे अलग अलग प्रकार के, हमको तो ज्यादा नॉलेज नहीं है इस बारे में, लेकिन आपको होगा, मतलब पढ़ा होगा आपने, तो उन सब के बारे में जैसे कोई भी केस होता है, जैसे आपने देखा होगा शाहरुख खान के बेटे वाला केस हुआ तो उनमें उनके पास में क्या नशीले पदार्थ मिले थे, तो उस वो केस किसने लिया था? NCB ने लिया था। और NCB ने उसकी पूरी की पूरी जांच पड़ताल की थी कि भाई कहां से ये आया है, किस देश से आया है, कौन कौन इसके डीलर है, उनको दबोचना पकड़ना, ये काम किसका है? ये NCB का काम है। अब ये नौकरी सबसे अच्छी क्यों है? देखो, हाँ, इन ये दो ही थी, इससे बाकी जो फोर्स है उनको तो हम पहले ही इनके मतलब कि इनके लेवल में कम अच्छी नौकरी मानते हैं। नौकरी तो सारी अच्छी है कि नहीं, मतलब थोड़ा सा इनमें मजा आता है, अच्छी नौकरी हो जाती है भाई, परिवार के साथ रहने को मिल जाता है ऐसे सब में। एनआईए में भी सेम ऐसा है कि टास्क एक ऐसा टास्क होता है कि जिसमें मजा आता है नौकरी करके। NCB भी वैसी है। तो NCB में नौकरी आसान, पहले बात तो देखिए कि ज्यादातर ये सिविल ड्रेस में रहते हैं, ठीक है। मैक्सिमम जितने भी केस होते हैं उनमें जो ssc gd के थ्रू होते हैं ना, ये जो सिपाही होते हैं ये क्या काम करते हैं, सुरक्षा का काम करते हैं, ठीक है। जो भी NCB ऑफिसर हो गए, जो उसके डिपार्टमेंट की जांच कर रहे हैं, तो उनकी सुरक्षा का काम कौन करते हैं, जो ssc gd के थ्रू जो सिपाही भर्ती होते हैं ना, वो ज्यादातर इसके जो हेडक्वार्टर है वो मेगा सिटी में ही है, ठीक है, जो बड़ी सिटी है उसमें ही है। तो एक तो ये, दूसरा छुट्टी अच्छी मिल जाती है, पेमेंट अच्छा मिल जाता है और ड्यूटी रिस्क कम होती है। सबसे खास बात ये भाई, बाकी फोर्सेस में सभी में आप CISF में चले जाओ, SSB, Assam rifle, ITBP, CRPF, BSF, इनमें रिस्क का लेवल थोड़ा ज़्यादा होता है। NCB में रिस्क का लेवल बहुत कम होता है, बहुत कम ऐसा अवसर होता है कि जब आपको कोई गोली फायर करनी हो, क्योंकि NCB के पास में केस ही पुलिस केस होने के बाद में आता है। जब पुलिस किसी चीज़ की तहकीकात करती है, फिर वहाँ पर नशे का या मादक पदार्थों का एनरोलमेंट मिलता है, फिर वो केस किसके पास जाता है, NCB के पास। फिर NCB वाले उसकी पूरी अच्छे से जांच करते हैं और उसी दौरान जो ssc gd के थ्रू जो जवान भर्ती होते हैं वो क्या करते हैं, सिपाही की इसमें ड्यूटी करते हैं, यानी इनकी सुरक्षा की ड्यूटी करते हैं। तो NCB का काम तो ये है, आपको लग ही गया कि इसमें कोई बहुत बड़ी मुश्किल वाला काम नहीं है, बहुत ही मजे की नौकरी है। एक तो आपको परिवार रखने की सुविधा इसमें मिल जाती है, क्योंकि आप मेगा सिटी में रहते हैं, लगातार इधर से उधर रहते हैं, लोगों के बीच में रहते हैं, तो समय अच्छा निकल जाता है। बॉर्डर पे मान लो BSF में तो चार घंटे यूं खड़ा रहना पड़ता है, सामने कुछ नहीं दिख रहा, बहुत माइनस डिग्री टेम्परेचर या बहुत हाई टेम्परेचर में रहना पड़ता है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, आप मेगा सिटी में लोगों के बीच में केस की इन्वेस्टिगेशन, मतलब छोटे से ही जब आपने देखा होगा सीआईडी, आपका सपना होगा कि हम भी जांच पड़ताल करें, तो वो सारा काम इसमें मिल जाता है। तो वैसे ही मजा आता है। इस, इस, इस प्रकार की जॉब है जिसको करने में मजा आता है, आपको कभी ऐसा लगेगा नहीं कि मैं छुट्टी जाऊं, क्योंकि एक बैक टू बैक केस चलते रहते हैं, तो आप सोचते हो कि हाँ ये कहाँ से आया, वो कहाँ से आया, ये कहाँ से हो गया। मतलब एक बहुत ही जनरली जो लोगों की सोच होती है कि मैं इस प्रकार का कार्य करूं, उस प्रकार का कार्य आपको NCB देती है। तो इसको करने में हर एक इंसान को बहुत मजा आता है। तो बहुत मजे वाली जॉब है, जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना इसकी कट ऑफ सबसे ऊपर गई है, ठीक है, और अभी भी इसकी सबसे ऊपर जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आप NCG, NCB में जाए तो बहुत ही बढ़िया से तैयारी करिए। इस बार ssc gd की जो भर्ती है वो आप सभी को पता है नवंबर के महीने में आ गई, और फरवरी और मार्च में इसके क्या होंगे, एग्जाम होंगे, ठीक है। फरवरी मार्च में क्या होंगे लाडलो, एग्जाम होंगे। और अगर आप तैयारी करना चाहते हैं हमारे साथ तो Commando Academy का एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से जाके, और ssc gd की तैयारी कर सकते हैं।